अब पत्नी जो है वो किसी का निजी संपत्ति तो है नहीं, ना किसी का गुलाम है, है ना। अब ये हम नहीं कर रहे हैं, ये सुप्रीम कोर्ट का कहना है। तो क्यों ऐसा कहा गया सुप्रीम कोर्ट के द्वारा, ऐसा कहा जा रहा, आखिर क्या हो गया होगा ऐसा? एक पति है जो कह रहा है कि एक भी पैसा नहीं मिलेगा, ठीक है, विवाह किया और कह रहा है कि एक भी पैसा नहीं मिलेगा। पत्नी है वो कह रही कि मुझे मेरा हक चाहिए, ठीक है। लेकिन जब मामला जाता है, आगे बढ़ता है, पहले तो मामला डायरेक्ट सुप्रीम कोर्ट में नहीं चला जाता। तो जब मामला जो है, एक समझ सकते हैं कि आप वो अंतिम छोर है आपका फैसले का, मतलब एक बार वहां से जो फैसला हो गया ना, तब हो गया वो फैसला, तो अब उसके ऊपर आप कहाँ जाएंगे? उसके आगे अगर पारिवारिक विवाद में लोग सुप्रीम कोर्ट तक पहुंच जाते हैं, वो बहुत बड़ी बात है, छोटी बात नहीं है। इसलिए कि लोग जो है फैमिली कोर्ट में ही अपना मामला जो है, जो फैसला आ जाता है उसको या तो स्वीकार करते हैं या अस्वीकार करते हैं। बहुत हद तक ऐसे मामले होते हैं जिला न्यायालय नहीं तो जो है हाई कोर्ट में मामले जा हाई कोर्ट में मामले जाते हैं। लेकिन अगर कोई व्यक्ति का जो है पारिवारिक जो मामला है, परिवार का मामला है, है ना, पति पत्नी का मामला है, पत्नी और पति का मामला है, और चला जाता मामला कहाँ? सुप्रीम कोर्ट में। आप समझ सकते हैं कि वो जो मामला ले जाते होंगे सुप्रीम कोर्ट में, वो कितना आगे है लड़ाई लड़ने में, मतलब उनको फैसला जो है वो स्वीकार नहीं है। आप समझ सकते हैं कि आखिर विवाद क्या होगा। तो देखें, विवाद की अगर बात करें तो ये जो विवाद है, इन दोनों का जो विवाह है वो 2013 में जो है दोनों का विवाह होता है, है ना। विवाह होने के बाद 2013 में, और विवाह होने के बाद होता है क्या, जो पारिवारिक जैसे होता है ना कि दहेज के लिए प्रताड़ित करना, मारपीट करना, तंग करना, परेशान करना, ऐसा समस्या उत्पन्न जो है होने लगा, जो कि कहीं ना कहीं लगा, जो कि कहीं ना कहीं आप समझ सकते हैं समाज की बहुत बड़ी कुरीति है, जो नहीं होना चाहिए। लेकिन आज भी अगर मामले देखें तो एक मामले नहीं है, बहुत सारे मामले हैं जो कोर्ट में लंबित हैं और बहुत मामले ऐसे हैं जिसका फैसला हो चुका है। तो आज जो हम बता रहे हैं, जो फैसला हो चुका है उसके बारे में, तो 2013 में जो है शादी होता है और दहेज के लिए जो है प्रताड़ित किया जाता है। आ, लड़की बेबस होके जो है, जो उनकी पत्नी है वो बेबस होके अलग रहना शुरू कर देती है और उनको लगता है कि अब जो है साथ रहने में कोई भलाई नहीं है और इस व्यक्ति के साथ रहने में कोई फायदा भी आ, नहीं है, आ, इससे अच्छा है कि अब जो है अलग होकर रहा जाए। महिला जो है, महिला 2015 में जो है और अलग जो है एक तरह से हो गई कुछ दिन के बाद से, और 2015 में जो है गुजारा भत्ता के लिए अब अलग रहेगी, ठीक है मान, लेकिन विवाह तो हुआ है तो कानून तो है, तो गुजारा भत्ता जो चाहिए है ना, गुजारा भत्ता के लिए जो है वो एक तरह से केस जो है फाइल किया गया।
लेकिन ऐसा जब मामला जो ये इस प्रकार का जब मामला फैमिली कोर्ट में जाता है ना, है ना, तो फैमिली कोर्ट में दोनों पक्ष को देखने के बाद, ठीक है, अगर लगता है, मान लेते हैं कि एक पहला प्रयास ये रहता है कि किसी का घर ना टूटे। आप देखे होंगे बहुत सारे जजमेंट पढ़े भी होंगे या कभी देखे होंगे लाइव प्रक्रिया, तो एक प्रयास होता है कि आखिर पूछा जाता है क्या समस्या है। मामला अगर ऐसा होता है कि सुलझ जाए, किसी का घर परिवार ना टूटे, तो जो है वो उस तरीके से भी उसको ट्रीट किया जाता है। लेकिन यहाँ पर जो है फैसला सुनाया गया और इसलिए कि गुजारा भत्ता इस महिला को चाहिए, महिला के साथ समस्या था कि महिला के साथ जो पुरुष जो पुरुष के द्वारा है वो प्रताड़ित किया जा रहा था। फैमिली कोर्ट का फैसला ये आया कि महिला को बीस हजार रुपया पर मंथ देना आपको खर्च के रूप में, ठीक है। अब है कि ठीक है, पति को लगा कि अब तो ये जो है अब हम अब हमको आगे और जाना चाहिए, ये तो मेरे ऊपर एक तरह से जब अब फैसला हो गया तो देना ही पड़ेगा। उसके बाद पति फिर आगे जाके सोचा कि अब ऐसे करते हैं कि आगे जाते हैं, जो उसके ऊपरी अदालत है वहां ले जाते हैं, है ना। और वहां जाके अब लगा कि गुजारा भत्ता देने का तो आदेश हो गया, तो ऐसा करते हैं कि हम ऐसा कर लेते हैं कि पत्नी के साथ रहने को तैयार हो जाएंगे, तब तो गुजारा भत्ता देना नहीं पड़ेगा। तो यहाँ पर जो है जब मामला हाई कोर्ट में लेकर चला गया, व्यक्ति के द्वारा जो है मामला, ये मामला जो है इलाहाबाद हाई कोर्ट में गया, है ना। अब इलाहाबाद हाई कोर्ट के द्वारा जो है जो याचिका दिया याचिका दिया गया, है ना, उसके बाद उस व्यक्ति का जो पति है उसका याचिका ही ठुकरा दिया गया। अब तो विकल्प बचता है कि मतलब अब आपका केस जो है वहां एक्सेप्ट हुआ ही नहीं, मतलब है कि अब आपको आ, आप उससे ऊपर जा सकते हैं। आज मान लेते हैं किसी का जिला न्यायालय से फैसला हो जाता है और मामला आप उसी मामले को हाई कोर्ट में लेकर जाते हैं और हाई कोर्ट में लगता है कि जो जिला न्यायालय का फैसला वो सही है, तो उस मामले को उस को एक्सेप्ट ही नहीं करते हैं। तो उसके बाद मतलब आप समझ सकते हैं कि आपका जो है केस वही रह गया फैसला जो कि आपका जिला न्यायालय के द्वारा दिया गया। तो यहाँ पर जो पहले फैसला दिया गया वही फैसला रह गया। अब व्यक्ति को लगा कि अब तो ये हमको गुजारा भत्ता देना पड़ जाएगा, हम तो खुद दहेज के लिए प्रताड़ित कर रहे थे और यहाँ तो मंथली हमको अब कॉस्ट भरना पड़ेगा। अब समस्या हो गया, बड़ी समस्या है उस व्यक्ति के लिए। तो व्यक्ति तो पहले प्रताड़ित, अब उसको देना ही है, नहीं देगा तो वो कोर्ट का आदेश का जो है एक तरह से अपमान हुआ। अब मानना का याचिका दायर हो सकता है उसके ऊपर, और उसमें अगर वो मान लेते हैं कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट का अगर एक तरह से उस पर लगाया जाएगा तो उसको जेल भी हो सकता है उस व्यक्ति को, इसलिए कि कोर्ट का आदेश है, आप उसका पालन नहीं कर रहे हैं, नहीं कर रहे हैं, है ना। तो ये तो एक तरह से अभी मान लेते हैं कुछ दिन पालन ना करे, ठीक, अभी नहीं कर रहा, लेकिन जिस दिन फिर उसकी सुनवाई होगी तो फिर उसका क्लास ला जाएगा।
फिर हो सकता है उसको प्रॉपर्टी देना पड़े, बेच कर देना पड़े, जैसे देना पड़े, देना तो होगा। अब है कि जब मामला सुप्रीम कोर्ट में जाता है तो सुप्रीम कोर्ट में जब ये प्रक्रिया जो है सुनवाई जो है केस को एक्सेप्ट किया गया और जब एक तरह से प्रक्रिया शुरू हुआ तो वहां पर सुनवाई में पति ने कहा कि मुझे जो है कोई आपत्ति नहीं है, मैं पत्नी के साथ रहने को तैयार हूं। अगर मैं पत्नी के साथ रहने को तैयार हूं तो फिर मुझे गुजारा भत्ता क्यों देना पड़ेगा? अब तो हम साथ में रह रहे हैं, अब तो गुजारा भत्ता की जरूरत ही नहीं है। लेकिन जब जो फैसला आया है ना, बार है ना, बार बार ये जो है मांग किया जा रहा था कि जो यहाँ पर गुजारा भत्ता है उसको हटा दिया जाए अब, है ना, और पत्नी को वापस जो है पति के पास आने का आदेश भी देना चाहिए। पत्नी नहीं जाना चाहती थी, पत्नी जो है अब एक जो है कोई भी अगर इस कंडीशन में आ जाए कि वो जो है अलग होना चाह रही है, उसके बहुत सारे कारण हो सकते हैं। देखें, अगर मान लेते हैं उसको अलग अलग सेंस से सोचेंगे तो बहुत सारे कारण हो सकते हैं, लेकिन अगर कोई महिला प्रताड़ित है वो भी एक कारण हो सकता है। हो सकता है कि आप उसके बारे में बहुत सारा जो है इसलिए कि नहीं पॉजिटिव पुरुष के लिए या पॉजिटिव जो है एक तरह से आप महिला के लिए रह सकते हैं। इसमें गलतियां जो है हो सकता है कि किसी एक की होगी या दोनों की होगी, है ना, तो ये हो सकता है। हो सकता है कि व्यक्ति पुरुष अगर की बात कर रहे हैं तो पुरुष की गल, पुरुष गलत हो सकते हैं या कई और मामले में गलत हो सकती है, या हो सकता है कि दोनों गलत हो सकते हैं, तो बहुत सारे कारण हो सकते हैं। लेकिन अगर कोई महिला जो है अगर वो परेशान होती है और एक तरह से वो प्रताड़ना सहती है और ये डिसीजन लेती है कब उनको अलग रहना चाहिए और ये मामला जो है कोर्ट में जाता है और ये सब कुछ साबित होता है, कोर्ट के द्वारा आदेश दिया जाता है। अब यहाँ पर जो है पत्नी को फिर जो है पति जाके ये कोर्ट से आदेश ले कि मेरे साथ रहने को तैयार हो जाए। इसी पे सुप्रीम कोर्ट ने कहा ये कोई निजी संपत्ति आपकी नहीं है, आपके साथ विवाह हुआ है तो आप ये ना समझे कि ये आपकी निजी संपत्ति है कि जब मन करे कि हम बुला लें और जब मन करे कि हम जो है कोर्ट में मामला लेकर चले जाएं, है ना। और अगर बात करें तो यहाँ पर जो है जो महिला है उसके आधार जो अधिकार है, है ना, वो अधिकार दिया गया। और जो व्यक्ति है जो कि बार बार ये कहता रहा कि हमको गुजारा भत्ता, हमको गुजारा भत्ता बंद कर दीजिए ताकि देना नहीं पड़े, उसका जो एक तरह से याचिका है उसको भी वहां पर खारिज कर दिया। लेकिन सारा बात जो है वो सुनने के बाद तो आप समझ सकते हैं, देखें अगर मान लेते हैं कि अगर ठीक है आप समस्या है, आप जो है एक तरह से एडजस्ट नहीं कर पा रहे हैं और उसके कई कारण हैं, तो ठीक है आप अलग ले सकते हो सकते हैं। लेकिन अगर परिवार में आप जो है पति पत्नी है, विवाह हुआ है, अलग होंगे, तलाक देना पड़ेगा, तो जो पति है अगर एक तरह से उनका जो कमाई है जो कोर्ट के द्वारा तय होगा, आपके पास जो प्रॉपर्टी है उसका अधिकार तो देना ही पड़ेगा, है ना। उस केस में उसका अधिकार देना पड़ता कि एक पति का शेयर जो है ना, ठीक है, पत्नी को जीवन काल में जो है कानूनी कोई अधिकार जो है उस केस में दिया गया जब पति जो है उसको अपने से अलग कर दे। कानूनी अधिकार पिता के संपत्ति में दिया गया। कानूनी अधिकार उस केस में मिला जब पति की मृत्यु हो जाती है तो पत्नी जो पति का संपत्ति है वो उसका अधिकार उस पत्नी का होता। तो ये जो है सुप्रीम कोर्ट के द्वारा फैसला दिया गया। आशा करते हैं आपको ये फैसला अच्छा लगा होगा। हम आपके लिए जो है जो एक तरह से कोर्ट के द्वारा जो भी फैसले होते हैं, जो भी कानूनी प्रक्रिया होता है, जो हमारे कोर्ट में चल रहा होता है, उसका जो अपडेट है आपको बताते रहते हैं ता, ताकि जो है एक तरह से लोगों को जानकारी मिले। आ, जो अपने जीवन में अगर कोई समस्या आता है तो उसको अपने से हैंडल करने का प्रयास करें। आशा करते हैं वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा वीडियो को लाइक जरूर कर दें। चैनल को पहली बार देख रहे हैं सब्सक्राइब करके जो बेल आइकन है उसको जरूर दबा लें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।